हलो एवरीवन जाट अन विल्स में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट आइटम लेके आये हूँ जो सभी कार ओनर्स और सभी बाइकर्स के लिए बहुत ही जरूरी है और डेली लाइप में या लॉंग टूरिंग म आपको लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है अगर हमारी बाइक टूबलेस है तो हमें ज्यादा दिक्कत नहीं आती आपके पास अगर ये पंचर किट है तो मुझे अपने चैनल पे काफी मैसेज आये भाई आप बहुत ही लॉंग राइट करते हैं तो अगर बाइक पंचर हो में पंचर हुआ है एक मेरी स्पीती राइड में पंचर हुआ एक में 2018 में लदाग राइड में मेरा पंचर हुआ था मेरी बाइक था तो हमने जस्ट विदिन टू या थ्री मिनट में पंचर को लगा दिया था और फटा फट निकल गया थे और हम ऐसी जगह में थे स्पीती में जहां 10-15 km ना आगे कोई था ना 10-15 km पीछे कोई था तो ऐसी जगह हम फसे हुए थे तो इस चीज की पंचर किट है आप चाहे सिटी में भी है तो आप विदिन फाइव मिनिट अपना पंचर उसी जगह पे लगा के फटा फटा अपने काम पे निकल सकते हैं मैंने काफी गूगल सर्च करा और मैंने चार-पांच के बारे में मैंने निकाली है कि कौन कोई सी किट आपको पंचर किट मैं बता रहो हम आपको यह है टाइर वेल का 6-in-1 का पंचर किट और इसमें मैं दिखा देता हूँ क्या क्या आता है जो सबसे पहले इसमें आता है यह यह नोस प्लायर यह बहुत हम्पुर्टेंट होता है मैं इसके फंक्शन में बता देता हम आपको कैसे क्या काम होता है अगर आपके बाइक में कोई भी कील नेल लगा हुआ है उसको रिमूव करने के लिए पत्थर भी गड़ गया है तो उसको भी आप आराम से इसको निकाल सकते हैं इस नोस प्लायर से बहुत ही इंपोर्टन होता है यह पंचर किट में तो इसके लावे यह दो टूल हैं यह स्पारल टूल है टी हैंड स्पारल टूल यह है टी ग्रिप है प्लागिंग टूल तो आप दोनों को देख पा रहे होंगे दोनों ही मलंग की बहुत ही यूसफूल आइटम है इसका काम क्या होता है जहां भी पंचर हुआ है उसका रास्ता बनाना आपको क्योंकि यह बहुत ही इंप्राइट चीज होती है इंप्रेंट टूल होती है जो पंचर किट में journalism जब आप जो यह स्टिप्स होती है पंचर स्टिप्स होती है इन स्टिप्स होती है उसको आप हटा देंगे नहीं तो बाद में दिक्कत करती है तो यह हमारी फॉस्ट थी टायर वेल की 6-1 पंचर किट और इसका प्राइज मैं बता दू इसका प्राइज एमाजोन पे है तो यह आप रख सकते हैं अपनी बाइक में गाड़ी में तो यह पांचमें नमबर की हमारी किट थी तो याईस यह है फॉर्थ नमबर यह पंचर किट है और इसकी क्वाल्टी और उसकी क्वाल्टी में कितना जमीन आस्मान का फरक था आपने पहले देखा जो टायर वेल की 6-1 की जो किट थी और इसमें जमीन आस्मान का फरक है तरफ प्राइस का भी ज्यादा फरक नहीं यह 3.89 की है वो तो इसमें सारी चीज वही मिलेगी जो मैंने आपको पहले बताया है और इसकी क्वालिटी में बता दू जो यह टी ग्रिप है कितनी स्टॉंग है यह सबसे इंपोर्टन चीज होती है क्योंकि हम जो अपने प्रपेरिंग स्ट्रिप होती है अगर टायर के अंदर डालते है एक आपका यह नोस प्लायर स्टॉंग होना चीज है प्लस यह जो टी एंड़ पूल्स होते है यह सबसे स्टॉंग होने चीज है और कोई जाला दिक्कर नहीं होती किसी चीज में और इसका आप यह नाइफ देख लीजे कितना बढ़िया नाइफ दे रखा है प्लायर बहु देखी थी M.A.C. Ato की पंचर रपेरिंग किट अब है M.A.C. Card की पंचर रपेरिंग किट यह भी बहुत शानदार पंचर किट है और यह बॉक्स के अंदर आती है और मैं खोल के दिखा देता हूं इसमें क्या क्या आता है तो सबसे पहले इसमें देखिए यह गलफ्स इसल आपका पानी नहीं है तो यह गलफ्स उसकते है आप पंचर लगाने के लिए टी हैंडल ग्रिप्स यह बी कितनी स्टॉंग है यह हमेशा चीज स्टॉंग होनी चीए यह देखिए ग्रिप कितनी अच्छी बनी है इसकी यह क्योंकि आपको प्रेशर लगाना पता टायर के अ अधिन चीज बना चीज हमेशा ध्यानक हो मैं इसको खोल के भी दिखा देता हूं इसकी निडल बहुत ही स्टॉंग है यह देखो कितनी बड़ी यह निडल है इसकी तो यह कवर में आती है बहुत ही बड़ी बड़ी है एसका में आपका प्रोड़क्ट का दो इसके लावा म बहुत ही बड़ी है यार यह देखो यह मेन टूल्स है आपके यह आपको कील कूल रिमूव करनी है कुछ भी आपके टैर में फस गया है उसको आप आराम से इससे रिमूव कर सकते हैं कितना स्टॉंग है यह यह चीज द्या रखनी है यह एक चौक भी दे रखा इसके अंदर काई भी पंचर हो उससे निशान डालने के लिए यह चौक आपको मिलेगा साथ में तो यह हैं पंचर प्रत्टी रिपेरिंग स्ट्रिप्स यह दे रही हैं 10 हर किट में मौश्टिव मिलेंगी और यह मेन होती है एक बार खिरिद लो आप सालो साल जलती है मैंने मेरे को अब रबर्ट सीमेट होता है जो इसके साथ लगाना पड़ता है ताकि जो ग्रिप है इसकी काफी शांदार हो जाए फिक्स हो जाए अच्छी तरह से इसका भी नाइफ है एक्स्टा ये स्टिप को काटने के लिए इसका जो प्राइज मैं बता दूँ ये 449 की है से मेसी कारड की पंचर रिपेरिंग किट की से पहले हमने देखा था मेसी आटो की रिपेर वह 389 की थी और सबसे पहले पांचर पर हमने दिखिए थी टायर वैल की पंचर रिपेरिंग की यह है 449 की तो 100 रुपर में काफी कुछ बड़ी अ शांदार चीज मिल रही है आपको इसके साथ आपको एक छोटा से मैन्यूल भी आता कि कैसे आप पंचर लगा सकते हैं अगर आप फस्ट टाइम लगा रहे हैं तो इसके मदद से बहुत इसली आप पंचर लगा सकते हैं अब मैं दो नमबर की दिखा देता हूं जो मैंने दो नमबर रखी है टायर वेल की टैनिन वन पंचर रपेरिंग किट सबसे पहले हैं आपने देखा सिक्सी मन यह हट टैनिन वन और यह भी बहुत ही शांदर बॉक्स में आता है यह देखिए कैरी बॉक्स यह होना चाहिए अ कहीं भी जाए अपना आसपास भी जाएं कहीं भी तो यह पंचर रपेरिंग किट हमेशा होनी चाहिए मेरे तो हमेशा है जो मेरा टॉप ऑक्स है उसके मदर पड़ी रहती है तो इसमें क्या-क्या है मैं रिखा देता हूं वही सेम ग्लप्स हैं टाकि आपके हाथ खराब न यह इसमें ती एंडल और मैं वह भी दिखा देता हूं आपको पहले जो दिखाए ता मैंने यह देख भाजी कितना फ़राग है मेसी काट गा और यह आपका है टायरवेल का है और यह ग्रिप यार मुझे ग्रिप बहुत पसान है इसमें इतनी ग्रिप नहीं बन वी हैं और ऐसे ग्रिप नहीं है आप हिला नहीं सकते इसको एक बर आत में आने के बाद और कई भी आपको इंसर्ट कर दो इसको बहुत ही शानदर है यह देखो यह टायरवेल का सम्वान है सारा सब कुछ सेम होता है इसमें इसमें क्या है कि आपको एक फ्यूज आपको एक्स्टा दी यह ब्लेड के लो कटर के लो यह सॉलूशन है रावर्ट सॉलूशन तो सभी जितने भी जो पंचर केट है सभी में आलमोद सभी की चीज एक ही तरह की मिलती है जो सस्ती वाली लोग है इसमें से तीन-चार चीज मिसिंग होगी बाकि सारी सेम ही होती है एक क्वाल्टी के ब अब भी खरीद नहीं है तो यह अब स्टीर पी खरीद होगे यह कई से भी मिल जाएगी आराम से लेकिन यह चीज और प्लायर नोस प्लायर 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 यह चीज ट्रॉंग करने चीज है यह याद रखना है इसकी कीमत मैं बता दू यह है 549 का और हमने 349 से चुलू कर यह यह भी है मेसी आटो की पंचर रपेरिंग गिट और इसमें जो टूल्स दिये गए यह कंप्लीट आल्मोस्ट कंप्लीट है यह आपको कुछ भी एक्स्टा कैरी करने के जुरूद नहीं है अगर आपके पास यह है तो तो मैं खोल के दिखा देता हूं आपको भी होों पास तो बहुती शानना पेकिंग है बैग है यह अपना जीपर बैग है और यह देखिए groupe आप देख पारे होंगे इसमें निएक पासब कुछ है सब कुछ मिलेगा प्समें इसमें बोटल भी दे रखी है शेम्पू बोटल साथ में शेम्पू भी दे रखा हैं शेम्पू मिलाओ और स्प्रे करो टायर पर आपको पता जल जाएगा कहां से लीक हो रही है अगर ज्यादा हवा निकल रही है तो उसमें पता नहीं चलता जब तक आप यह शेम्पू उस जगह पर ना मारे टायर पर यह टी ग्रिप इससे हम उस जगह पे उस खोल को साफ करेंगे ताकि हमारी जो स्टिप है पंचर रिपेरिंग स्टिप्स है वह अराम से उसके अंदर जा सके यह यह है स्टिप्स यह भी कितनी अच्छी क्वाल्टी है और यह गलफ्स दे रखें इसमें और इसके लावा यह प्रेश बाटल नोस प्लायर यह काफी अच्छी क्वाल्टी कहा है और यह टी ग्रिप दो तरह की होती है आपको मैंने बताए था पहले क्याकर काम आती है यह अपना शोलूशन है रवर सोलूशन और यह लगाना पड़ता है आपको स्ट्राइप के साहाँ ताकि ग्रिप ब तो यह और एक्ट्र चीज दे रहु कुछ हो जाए तो यह एकश्टा छीज दे रहा है तो मैं नाइकश्टा रहा रखती मैनूल कार्ड वगारे शप हमें दे रखा देश चाहिसमें नाइक पहले धिखा घनकला आता और पूरी चार पांच साल भूल जाएं चीज को क्योंकि एक तो केरी करना बहुत एजी है क्योंकि इसमें सारी कुछ आइटम है इस जिपर बॉक्स में आराम से आप केरी कर सकते हैं कई भी रख सकते हैं तो मेरी रेक्मेंडेशन हैं एक बार चीज लेनी है तो आराम से आप लो अपने गारी में रखो बाइक में रखो और बेनिशिंद होके कई भी राइड करो अगर आपके पास टूबलेस बाइक है या तूबलेस कार है वहां हर बाइक और कार टूबलेस ही आ रही हैं तो इसलि आपको जो भी अच्छा लगे वो खरी सकते हैं मेरे इसमें कोई कुछ कमीशन नहीं है मेरे कई वीवर्स के मेरे मेरे मैसेज आए थे इस वज़े से मैंने एक वीडियो बनाई आपके लिए ताकि आपको हेल्प हो सके इन फ्यूचर आपको भी लॉंग टूर कर रहे हैं या ट्रैवल कर रहे हैं तो उसमें आपको यह चीज़ की हेल्प हो जाए आपने जेक हो पं Japon रिपेरिंग केट तो ले लिए लेकिन अब अब हवा किसेए उसमें इंफिलेट करेंगे अपने फ़बार में इसके बारे में बता देता हूँ है आपको मैं जो इस करता हु माय वह बता देता हूँ सबसे पहले लादाक में हम लेके गए थे पंचर पेरिंगेट और हम लेके थे हैंड पंप लेके गए थे साथ में कि हमारा 12 दिन के ट्रिप था तो वह तीन चार जगा हमारा यूज़ भाई की बाइक शुरू में करणाल के असपास पंचर हो गी थी इतनी बड़ा उसके अंदर कील चली गी थी तो हमारे पंचर गिड़ थी तो हमने वह पंचर लगाया और हाथ से हमने फाइब मिनट में या दस मिनट में पंचर लगा दिया था आज कल मैं जो यूज़ कर रहा हूं वह भी बता दूँ यह है माई का इंफलेटर यह वायरलेस है एक बार आप चार्ज करके रख लो उसक है Rabbit5 का मैं आजकल बने में अपनी हावा बरते हूं इससे यह बाइक का है और यह कार का है इसके लाब आप आप अपनी फुटबाल में भी हावा बर सकते हैं इस पहшей और रही मतल़ कि कंपैकट है थोटा साइब और कहीं आपको वायर लगाने की जुरूवत नहीं कुछ कहीं चार्जिंग करना नहीं यह घर से एक बार चार्ज कर लो चार पंच बार यूज हो जाता अची तरह और आप जैसे आप करेंगे यह बंद हो गया तो काफी कन्वीनिंट है यार यह इन्फलेटर है इसका भी लिंक मैं दिस्क्रिशन में दे दूँ और जितने भी प्रोड़क्ट्स आपको मैंने अभी दिखाएं पांचो रैंकिंग वाइस में हो सभी का लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा आप वहां से जो सस्ता लगे वो ले लो लेकिन होना जूरू चाहिए अगर आपके पास नहीं है आपके दिमाग में थोड़ा घूमता ही रहेगा किसी को आपने रास्ते में पंचा देख ले आये काश मेरा पंचर ना हो जाए इस तरह की सोच हाथी रहेगी और आपका आदा जो जो ट्र करता है बंदा जाये कहीं भी चला जायेगा तो आपको यह वीडियो कैसी लगी एक कमेंट जुरू करना और कोई भी कॉयरी हो आप मुझे करते रहते हैं मैं आपको सभी को मैं रिपलाइ करता हूं तो आप भी मुझे आप कुछ भी पूछ सकते हैं और मेरे को इंस्टा पे बेबी जा कि मुझे मैसेज कर सकते हैं मैं आपके हर क्वारी का मैं जवाब दूगा और कोई भी मेरा निया व्यूर्स है तो प्लीज यार सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसी तरह अच्छे च्छे वीडियो बनाने का तो अन्तमें दोस्तों र झाल